दोस्तों, Pradeep Giri Academy इस चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि इसके पहले वाले लेक्चर में अप टू हमने फाइव लेक्चर्स कवर कर लिए और आज का हमारा लेक्चर नंबर सिक्स है। लेक्चर नंबर फोर एंड फाइव जो था अराउंड थर्टी मिनट्स के आसपास था एंड उसके पहले के लेक्चर्स थोड़े और लेंथी थे। मैंने लेक्चर नंबर फ़र्स्ट में पूरा का पूरा बेसिक कराया। अगर आपने अभी भी अगर आपने ट्वेल्थ में डेरिवेटिव का जो टॉपिक था अगर आपने स्किप किया होगा, फिर भी मैंने आपको पार्शियल बहुत अच्छे से ट्वेल्थ के फॉर्मूले के लर्निंग के साथ फ़र्स्ट लेक्चर में कवर कराया है। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा होगा तो प्लीज़ यार देख लो, then इस वीडियो पे आओ। तो वन बाय वन प्लेलिस्ट में आप जाके देखोगे, पार्शियल डिफरेंशिएशन का एक अलग से पूरा का पूरा प्लेलिस्ट में है, पूरे लेक्चर्स कवर करो, then इस लेक्चर पे आओ। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना partial derivative of higher order. Higher order mostly हमारे जो सिलेबस में है, हमारे सिलेबस में सेकेंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव का हमें सेकेंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। इसके पहले हमने partial derivative of first order हमने कवर किया था, उसके ऊपर अराउंड मैंने तीन लेक्चर्स कवर किए और इसके ऊपर भी एक लंबा लेक्चर जाएगा क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ कि मैक्सिमम क्वेश्चन आपको सॉल्व कराऊं। और देखो सेकेंड ऑर्डर हायर ऑर्डर से कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। अब देखो यहाँ पे हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं वन बाय वन, पर उसके पहले बहुत सारे लोग अगर आप देखोगे तो वो डायरेक्ट आपको समझा देते हैं कि हायर ऑर्डर ये आपका डेरिवेटिव है, ये आपका सिलेबस है, सेकेंड ऑर्डर के डेरिवेटिव को आपको ऐसे सॉल्व करना है, सब कुछ बता देंगे। पर बहुत सारे बच्चों को ये सब टर्म नहीं समझ में आता, ये टर्म क्या है यही नहीं समझ में आता, वो बेचारे आगे कैसे सम सॉल्व करें। अब देखो पुणे यूनिवर्सिटी के अगर सिलेबस में देखोगे, पुणे, पुणे यूनिवर्सिटी के बुक में बहुत सारे जगह पे ऐसा नोटेशन दिया है, यू के टर्म में नोटेशन दिया है, और मुंबई यूनिवर्सिटी के सिलेबस में ऐसा दिया है। तो मैं दोनों को कवर करके दोनों के जो दोनों जगह पे जो बुक्स ज्यादा चलता है उस बुक के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे सब कुछ दे रहा हूँ, और क्वेश्चन पेपर भी ऐसे ही आएगा, तो आपको हर एक टर्म को मैं समझा के दे रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे del square z upon del x square लिखा हुआ है। आपको क्या करना है, सबसे पहले ऊपर क्या है, डेल जेड है, थोड़ा कलर चेंज करता हूं। आपको ऊपर क्या है, डेल जेड है, तो देखो मैंने डेल जेड लिखा, और नीचे आपको देखना है, नीचे क्या है आपका, नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, डेल एक्स है, ये लिखना है। Then इसके बाद ऊपर देखो डेल लेना है, और यहाँ पे बाहर यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, डेल एक्स का स्क्वायर है, तो नीचे एक और क्या आएगा, डेल एक्स आएगा। तो आपको अब ये तो आपको समझ में आया होगा क्योंकि मैंने जब फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव पढ़ाया था तो इस टाइप के क्वेश्चंस को बताया था। तो आप पहले क्या करोगे, इसको सॉल्व करोगे, ये तो आपका है आता है, जो भी आपका z का जो भी फंक्शन दिया उसको विथ रिस्पेक्ट टू x ले लोगे, जो आंसर आएगा फिर से उसको विथ रिस्पेक्ट टू x ले लो। अब देखो इसी को आप इस फॉर्म में कैसे लिखो, अगर समझो y का फॉर्म है तो सेम वही होगा, del z by del y, इसलिए मैं बोला पहले के लेक्चर्स देख लो। और यहाँ पे क्या आएगा, डेल बाय डेल y, पूरा इस लेक्चर में आपको ना सब कुछ मिलेगा। यहाँ पे बस जितना हो सके शेयर करो, क्योंकि ऑलरेडी हमने मैट्राइसिस कवर कर दिया है, कॉम्प्लेक्स नंबर कवर कर दिया है, पार्शियल भी लगभग खत्म होने आ गया है, तो इसलिए थोड़ा सपोर्ट दिखाओगे तो अच्छा है। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे दो टर्म है, आपके पीछे वाला टर्म कौन सा है, डेल वाई दिख रहा है, तो ऊपर आपका डेल जेड है तो डेल जेड लिखो, अगर डेल यू है तो डेल यू लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। और पीछे वाला टर्म क्या है, डेल वाई, यहाँ पे ऐसे ही लिखो, ऊपर डेल लिखना है, और यहाँ वाला टर्म कौन सा है, डेल एक्स, सेम हो गया। आपको पहला ही ब्रैकेट सॉल्व करना है, देन उसका जो आंसर आएगा with respect to x solve करना है। अब देखो यहाँ पे आप क्या करोगे, del z by del x आपने सॉल्व किया, और फिर यहाँ पे क्या आएगा, डेल बाय डेल वाई, ये भी समझ में आ गया। देखो मैंने सिस्टमेटिक लिखा, यहाँ स्क्वायर था ये भी बता दिया, ये वाले टर्म में आपको कैसे लिखना है, देन यहाँ पे बाहर वाला जो है del by del x del by del y. अब देखो इसी को अगर मुझे एफ के टर्म में लिखना है, मुंबई यूनिवर्सिटी के बहुत सारे पेपर में कुछ कभी-कभी क्वेश्चंस अलग फॉर्म में आ जाते हैं। अगर समझो मुझे इसी को अलग फॉर्म में लिखना है तो मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसे मैं लिख सकता हूँ एफ। अब बताओ मुझे यहाँ नीचे देखो क्या है, एक्स है, एक्स स्क्वायर है, नीचे एक्स स्क्वायर है मतलब एक्स कितने बार है दोस्तों, दो बार, ऐसा भी आ सकता है। तो इसका मतलब भी समझ जाना कि यही आपको सॉल्व करना है। इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे एफ है, यहाँ पे वाई स्क्वायर है, तो यहाँ पे क्या आएगा, वाई कितने टाइम, टू टाइम। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पहला क्या है, आपको एक्स दिख रहा है, देन वाई दिख रहा है, तो यहाँ पे पहला एक्स लिखना है, देन वाई लिखना है। देन यहाँ पे अगर आप देखोगे इसी को हम क्या बोलेंगे, वाई और एक्स। तो कभी भी आपके पेपर में अगर ये आया, ये आया, ये आया, तो ये ये आया तो भी समझ जाना यही सॉल्व करना है, ये ये आया तो भी यही सॉल्व करना है, क्योंकि इस फॉर्मेट में हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। और अगर पुणे वाले की बात करें तो पुणे वाले को सेम यहाँ पे यू लिखा होगा, ऐसा रहेगा, सेम यहाँ पे यू के फॉर्मेट में, सेम यहाँ पे यू के फॉर्मेट में, सेम यहाँ के यू के फॉर्मेट में। तो कोई भी डरने की जरूरत नहीं है, सब कुछ सेम है। अब देखो आपके लिए मैं कुछ चीजें लाया हूं, अगर कभी आपके पेपर में ये आ गया तो इसका मतलब क्या होता है, यू एक्स आया तो इसका मतलब क्या होगा, del u by del x, मतलब आपको विथ रिस्पेक्ट टू एक्स क्या करना है, डेरिवेटिव निकालना है। अगर समझो आपके पेपर में ये आ गया तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, यहाँ दो टर्म है तो ऊपर स्क्वायर हो जाएगा, और इसका मतलब क्या हो जाएगा, पहला वाला क्या है डेल एक्स है और दूसरा वाला क्या है डेल वाई। इसका मतलब भी आपको पता होना चाहिए। और इस, इसी को आप कैसे लिखोगे, इसी को अगर आपको लिखना है तो आप क्या लिखोगे, डेल एक्स, और यहाँ पे क्या होगा डेल यू, और यहाँ पे क्या होगा डेल वाई। ये जैसे मैंने पीछे बताया आपको, इसलिए ये सब पता होगा तो ही आप भाई क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना। मैं आऊंगा क्वेश्चन सॉल्व करा दूंगा, बेसिक कुछ पता ही नहीं है, बहुत प्रॉब्लम होगा।
जा सकते हो, पता है ना कैसे जाना है, यहाँ से ऐसे चले जाना ऑफिस पे। देखो ये वाला भी आप बताओ, मैंने पीछे बताया, ये वाला भी कमेंट करो, ये ये सब प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, फिर आप क्वेश्चन सॉल्व करो। नहीं ये वाला भी देखो, del u by del y direct, इसका मतलब क्या है बताओ। जब दो टर्म है तो ऊपर स्क्वायर ले लो, और अगर नीचे के टर्म दोनों सेम है तो नीचे डेल, डेल वाई का स्क्वायर ले लो, अगर अलग है तो डेल, अगर समझो एक्स वाई है तो डेल एक्स और डेल, डेल वाई ले लो। चलो क्वेश्चन पे आ गए यार। सर आपने तो पूरा अलग लेवल ला दिया है क्वेश्चन में, मतलब पूरा एक क्रांति ला दी है, रिवोल्यूशन ला दिया है, जरूरी है। बस आप देखो, बस आपको क्या करना है, नॉर्मल सा आप बस क्वेश्चन, अगर मैं आता तो ये क्वेश्चन सॉल्व करा देता, आपको समझता, पर इस टाइप के अगर अलग अलग क्वेश्चन आ गए तो आप क्या करते। चलो अब क्वेश्चन सॉल्व करो। अब देखो यहाँ पे क्या है, यू है, लॉग है, एक्स स्क्वायर है, प्लस वाई स्क्वायर। अगर आप मेरा फर्स्ट लेक्चर देखोगे तो ही आपको फॉर्मूले याद होंगे, फर्स्ट लेक्चर देख लो, बस फॉर्मूले डायरेक्ट याद हो जाएँगे। अब मुझे क्या करना है, ये फाइंड आउट करना है। अब इसका मतलब क्या होगा पहले वो समझ लो, del u by del x और डेल वाई, इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब तो पहले आपको पता है, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, डेल एक्स लिखेंगे बाहर, और अंदर क्या आएगा डेल यू, और नीचे टर्म पीछे कौन सा डेल वाई। और अपन पहले क्या करते हैं, ये निकालते हैं और देन उसका विथ रिस्पेक्ट टू एक्स निकालते हैं। पहले हम क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू वाई। तो मैं यहाँ पे देखो partially, partially differentiate with respect to y, तो ये क्या हो जाएगा del u by del y equal to log x का डेरिवेटिव क्या होता है, सब कुछ बताऊँगा, टेंशन मत लो। लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन बाय एक्स। अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ ढंग से नहीं पढ़ा होगा तो भी यहाँ पे सब आएगा आपको, टेंशन मत लो। अब यहाँ पे एक्स की जगह पे अगर आप देखोगे तो एक्स की जगह पे ये पूरा टर्म आया है, ये पूरा टर्म किसकी जगह पे आया, एक्स की जगह पे आया है, तो ये अपना बैड फंक्शन हो जाता है। तो हम क्या लिखेंगे, वन अपॉन एक्स, एक्स की जगह पे जो आया है वो पूरा लिख दो x square plus y square. और ये जो बैड फंक्शन है, मतलब जो बैड फंक्शन है उसको हम फिर से डेरिवेटिव लेते हैं, और फिर से डेरिवेटिव लेंगे किसके रिस्पेक्ट में लेंगे, वाई के स्क्वायर में। वाई के रिस्पेक्ट में लेंगे मतलब यहाँ पे एक्स वाला टर्म क्या हो जाएगा, डेरिवेटिव में जीरो हो जाएगा, और वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा, टू वाई। क्या बात है। अब ये हमारा सॉल्व हो गया, ये हमारा क्या हो गया, del u by del y, ऊपर क्या आ गया टू वाई, और नीचे क्या आ गया x square plus y square. अब हमें क्या करना है दोस्तों, अगेन डिफ्रेंशिएट करना है, क्योंकि देखो ये वाला पार्ट हमने सॉल्व कर लिया है। अब ये वाला जो आंसर आया उसको विथ रिस्पेक्ट टू एक्स फिर से डिफ्रेंशिएट करना है, तो अगेन Differentiate again partially differentiate again partially differentiate with respect to with respect to what? With respect to x. Again differentiate partially with respect to x. अब देखो ये क्या हो जाएगा, अगर मैं इसे फिर से करूँगा तो ये क्या हो जाएगा, जिस फॉर्म में पूछा उस फॉर्म में लिखता हूँ, डेल एक्स और डेल वाई। अब मैं इसको विथ रिस्पेक्ट टू एक्स क्या कर रहा हूँ, फिर से पार्शियली ले रहा हूँ। अगर देखो दो तीन पॉसिबिलिटी बता दे रहा हूँ, बहुत सारे लोग आपको सम तो सॉल्व करा देंगे पर बहुत सारी चीजें नहीं बताएँगे। अगर विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है, अगर यहाँ पे कोई टर्म एक्स का रहता है, यहाँ पे भी कोई टर्म एक्स का है, नीचे टर्म है ऊपर नहीं है, अगर ऊपर रहता नीचे रहता तो हम you bye we rule लेते, पर लक हमारा इतना अच्छा है ना कि ऊपर एक्स वाला टर्म नहीं है, तो वो क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। तो कांस्टेंट वाले को भाई पहले लिख दो। अब बस हमें डेरिवेटिव कौन से पार्ट का लेकर आना है, वन अपॉन वाले पार्ट का, मतलब बस अपने को derivative one upon x square plus y square का। अब वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, नीचे वाले टर्म को एक्स समझ के चलो, वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या आता है, इसके पहले वाले लेक्चर में भी बताया था, minus one upon x square. तो ये क्या हो जाएगा, minus one upon x square, x ये पूरा नीचे का टर्म है मेरा, नीचे वाला टर्म है मतलब x square plus y square, ये मेरा एक्स है का स्क्वायर लिख दिया। देखो ये कांस्टेंट हम ऐसे ही लिखा, minus one upon x square, ये पूरा का पूरा लिख दिया। अब यहाँ पे एक्चुअली अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमने विथ रिस्पेक्ट टू एक्स किया तो यहाँ पे एक्स आना चाहिए था, बट एक्स नहीं आया। फिर से ये क्या हो जाएगा दोस्तों, फिर से अगर मैं इसे सॉल्व करने जाऊँगा तो यहाँ पे ये हमारा बैड फंक्शन हो जाएगा क्योंकि यहाँ एक्स आना चाहिए था। और अगर मैं इसका फिर से डेरिवेटिव निकालूं, मैं लिख नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट निकाल रहा हूँ, तो एक्स का, क्योंकि एक्स वाला है, हमने विथ रिस्पेक्ट टू एक्स किया तो एक्स का, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा, टू एक्स, वाई स्क्वायर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है। अब मैं इसे ही अगर फाइनली अच्छे फॉर्म से सिस्टमेटिक पूरा लिखूं तो देखो इसका आंसर क्या आएगा, d, uh, del square u del x square, uh, del x into del y. अब देखो ये, ये माइनस है, टू टू जा कितना होगा दोस्तों, फोर होगा, और एक्स और वाई क्या हो जाएगा, एक्स वाई अपॉन नीचे क्या आएगा दोस्तों, x square plus y square, और यहाँ पे क्या आएगा इसका स्क्वायर। तो फाइनली ये तुम्हारा ये वाला पार्ट है, एल एच एस का पार्ट आपने क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। इसको मैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे रहा हूँ। और सेम हम क्या करेंगे, कोशिश करेंगे आर एच एस के पार्ट को सॉल्व करने के लिए। सेम आर एच एस के पार्ट को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे मतलब सॉल्व ही कर लेंगे। अब देखो फिर से मैं अपना क्वेश्चन लिख रहा हूँ, क्वेश्चन नहीं लिखोगे नंबर डाल के रखोगे तो भी चलेगा, log x square plus y square, आपने क्वेश्चन लिखा। अब ये आपने पूरा का पूरा क्वेश्चन तो लिख दिया है। अब इस क्वेश्चन को लिखने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले देखो यहाँ पे Del u by del y और डेल एक्स है, तो आपको देखो पीछे वाला देखना है, पहले विथ रिस्पेक्ट टू क्या कर दो, एक्स ले लो। अब देखो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, पार्शियली डिफरेंशिएट, समझ में आना चाहिए दोस्तों, with respect to x, partially differentiate with respect to x. अब ये क्या हो जाएगा, del u by del x, क्या हो जाएगा, del u by del x. अब del u by del x हो जाएगा, लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या आता है, वन अपॉन एक्स, और एक्स की जगह पे जो फंक्शन है वो हमने लिख दिया, और एक्चुअली वहाँ पे एक्स आना चाहिए तो बैड फंक्शन हो गया। और अगर मैं इसका फर्दर डेरिवेटिव लूँगा तो यहाँ पे टू एक्स आएगा, क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है तो इसलिए वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा। और अगर मैं इसे आगे सॉल्व करूँ, देखो मैं इसे अगेन डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, अगेन डिफ्रेंशिएट, पार्शियली डिफ्रेंशिएट लिखना, again partially differentiate with respect to, अब देखो ये हो गया, ये हो गया, इसमें क्या था, पहले हमने y लिया, विथ रिस्पेक्ट टू y लिया, देन हमने विथ रिस्पेक्ट टू x लिया, देखो फिर x लिया। यहाँ क्या है, विथ पीछे क्या है, पीछे से स्टार्ट होगा, विथ रिस्पेक्ट टू x हो गया। अब क्या सॉल्व करेंगे, विथ रिस्पेक्ट टू y। अब किससे सॉल्व करेंगे, विथ रिस्पेक्ट टू y। अब ये क्या हो जाएगा, अगर विथ रिस्पेक्ट टू y करूँगा तो del square by del u, नहीं समझ में आ रहा तो ऊपर का आपका इक्वेशन लिख दो, डेल वाई और डेल एक्स। अब देखो यहाँ पे, अब जो विथ रिस्पेक्ट टू क्या है, y है, तो ये वाला टर्म हमारा कांस्टेंट है, तो ये टू एक्स भाई ऐसे ही रहेगा, और वन अपॉन एक्स ये मेरा क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स, तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही एक्सप्लेन किया, वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या आएगा, one upon minus one upon x square. और जो भी मेरा ब्रैकेट के अंदर जो भी मेरा पार्ट है वो मेरा बैड फंक्शन है, और अगर वो मेरा बैड फंक्शन है तो फिर से मैं उसका डेरिवेटिव लूँगा, विथ रिस्पेक्ट टू वाई है तो बस वाई वाले पार्ट का लिखूँगा, वाई स्क्वायर का क्या आएगा, टू वाई। देन अगर मैं देखूँगा तो del u by del y और del x which is equal to minus two two ज़ा फोर एक्स इंटू वाई एक्स वाई, और नीचे क्या आएगा x square plus y square का स्क्वायर। तो यहाँ पे ये वाला भी इक्वेशन अपना सॉल्व हो गया, इक्वेशन नंबर सेकेंड। अगर फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड अगर आप ध्यान से देखोगे, इक्वेशन नंबर सेकेंड सॉल्व हुआ है, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड अगर आप ध्यान से देखोगे, इसका जो आंसर है, इसका जो आंसर है सेम है, और हमें यही प्रूफ करना था ना दोस्तों। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो फ्रॉम From first and second, from first and second आप ये पूरा का पूरा क्या कर सकते हो, इक्वेशन लिख सकते हो, जो इक्वेशन दिया है पूरा का पूरा लिख दो, एंड हेंस प्रूफ। कितना सिंपल है बताओ। तो ऐसे अगर इस टाइप के क्वेश्चंस तो आपको दिखेंगे, अगर इस टाइप के क्वेश्चंस कहीं पे आपको दिखे तो उससे आपको क्या नहीं होना है, डरना नहीं है। अब चलो एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यूनिवर्सिटी के पेपर में बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है वो, कहाँ गया भाई, ओके, ये भी एक जोरदार क्वेश्चन है, इसे मैं जोरदार क्वेश्चन बोलता हूँ। अब इसके लिए थोड़े बहुत फॉर्मूलेज आने चाहिए। Z equal to tan y plus a x, पूरा बेसिक से कराऊंगा, plus y minus a x raise to three by two. और हमें क्या निकालना है, del square z by del x square, मतलब अपने को विथ रिस्पेक्ट टू एक्स दो बार लेना है, दिखाई दे रहा है डेल एक्स स्क्वायर है, मतलब एक बार with respect to x solve करना है, फिर से again differentiate with respect to x, और विथ रिस्पेक्ट टू वाई फिर क्या करना है, दो बार सॉल्व करना है। तो मैं इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे दे रहा हूँ। अब देखो मैं एक बार इसे सॉल्व करूंगा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। देखो मैं क्या कर रहा हूँ, पार्शियली डिफ्रेंशिएट, और देखो अगर अभी से पढ़ लोगे ना सब कुछ तो आगे बहुत अच्छा रहेगा। और ये शायद आपको जो यूट्यूब पे लेक्चर्स मिल रहे हैं ना, अगर मैकेनिक्स के लेक्चर्स देखो, मैथ्स के लेक्चर्स देखो, इसके लिए अगर बहुत पैसे अगर आप खर्चा करते हैं ना तो भी शायद मुझे ऐसा लग रहा है, अगर आप फर्स्ट लेक्चर से देखो कितने पावरफुल लेक्चर्स मिल रहे हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं, तो यार प्लीज इतना तो अगर सर के लिए, प्रदीप सर के लिए इतना तो कर सकते हो, प्लीज लेक्चर्स को जितना हो सके उतना शेयर करो यार, नीचे प्यारा प्यारा कमेंट करो, सही बात है कि नहीं आ रहा। Partially differentiate with respect to x, क्योंकि वहां पे डेल एक्स स्क्वायर है, मतलब दो बार हम एक्स के रिस्पेक्ट में सॉल्व करेंगे तो देखो यहाँ पे क्या होगा, del z by del x equal to, अब del z by del x equal to, तो टेन, टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, सेक्स स्क्वायर एक्स, क्या बात है, तो टेन एक्स का डेरिवेटिव हमने सेक्स स्क्वायर एक्स लिखा, ब्रैकेट में जो पार्ट है हमने लिख दिया। एक्चुअली यहाँ पे क्या आना चाहिए था, एक्स आना चाहिए था, एक्स नहीं है तो इसका हम फिर से डेरिवेटिव लेंगे, y प्लस ए एक्स का डेरिवेटिव निकालने जाओगे तो y का डेरिवेटिव जीरो आएगा और ए एक्स, एक्स का वन आएगा और साथ में ए है तो यहाँ पे ए आएगा। इसका हम फर्दर डेरिवेटिव लेंगे ना तो y का जीरो आएगा और ए साथ में है x के तो ये ऐसी होगा और x का वन, तो फाइनली इसका ए, तो ए मैंने साथ में लिख दिया। देन इसके बाद प्लस ऐसे ही है। अब देखो ये पूरे टर्म को आप x समझ लो और यहाँ पे n समझ लो, तो ये क्या होगा n x n minus one. तो यहाँ पे क्या होगा, ये थ्री बाय टू और यहाँ पे क्या हो जाएगा, x क्या है हमारा y minus a a x, और यहाँ पे क्या होगा three minus minus one, three minus two minus one, देखो n x n minus one. और क्या करना है, ये बैड फंक्शन है दोस्तों, बैड फंक्शन है क्योंकि यहाँ पे x आना चाहिए था। फिर से इसका डेरिवेटिव निकाल दो तो y का डेरिवेटिव क्या आएगा, जीरो आएगा, और माइनस ए माइनस ए रहेगा, x वन होगा, तो यहाँ पे क्या होगा माइनस ए। तो फाइनली हमने इसे भी क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। अब थोड़ा सा इसे मैं सिंप्लीफाई कर दूं, देन नेक्स्ट डेरिवेटिव अप्लाई करूंगा, del z by del x which is equal to, देखो ये वाला टर्म ए यहाँ लिख दे रहा हूँ, यहाँ पे क्या हो जाएगा sec square y plus a x, और यहाँ पे देखो plus minus minus three by two, यहाँ पे क्या होगा y minus a x three by two minus one. Direct भी बता सकते हो पर करके दिखा देता हूँ, किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। Three minus two upon two one by two, सब कुछ बताऊंगा। देन इसके बाद देखो ये प्लस माइनस माइनस हो गया, ये हो गया, और साथ में ए है तो ए लिख देता हूँ यहाँ पे ए। अब देखो ये हो गया। अब सेम इसे ही मैं क्या कर रहा हूँ, फर्दर डेरिवेटिव कर रहा हूँ, लिख रहा हूँ अगेन अगेन डिफरेंशिएट अगेन पार्शियली डिफरेंशिएट। पैर दुखने लगा, सुबह ऑफलाइन क्लास लिया चार घंटे का, देन उसके बाद लेक्चर्स रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और आज के दिन में दो लेक्चर्स एक साथ रिकॉर्ड कर रहा हूँ। Again partially differentiate with respect to, with respect to क्या आएगा, विथ रिस्पेक्ट टू क्या आएगा, फिर से x, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है x, तो यहाँ पे dx का स्क्वायर इक्वल टू, बहुत आराम से सॉल्व करना, कुछ घाई गड़बड़ मत कर देना कि पूरा रॉन्ग हो जाए। अब देखो अगर ध्यान से देखोगे कांस्टेंट है, कांस्टेंट लिखा, हाँ ये वाले टर्म का डेरिवेटिव मैंने इसके पहले वाला लेक्चर्स मेरा, अगर आप लेक्चर नंबर फोर या कुछ देखे होंगे, मैंने कॉस स्क्वायर थीटा का मैंने क्या बोला था, इसका मतलब क्या होता है कॉस थीटा का स्क्वायर। तो वैसे ही अगर समझो कहीं पे सेक स्क्वायर थीटा है तो इसका मतलब क्या होता है सेक थीटा का स्क्वायर, और यहाँ पे एक्स रेस टू एन वाला फॉर्मूला लगता है। तो यहाँ पे अगर आप समझोगे तो इसी का मतलब क्या है, इसी का मतलब है मल्टीप्लाई की जगह डॉट दे दो, एक्स रेस टू एन वाला फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ टू। अब पूरा जो जैसे पूरा का पूरा टर्म है वो लिख रहा हूँ, पूरा का पूरा टर्म क्या है sec y plus a x पूरा लिखा, और देखो two x n x n minus one, two minus one क्या होगा वन होगा, और ये जो अंदर वाला टर्म है ये क्या हमारा बैड फंक्शन है, यहाँ पे एक्चुअली एक्स आना चाहिए था। फिर से इसका डेरिवेटिव निकालो, सेक एक्स का डेरिवेटिव क्या आता है, सेक एक्स का डेरिवेटिव आता है sec x into tan x, तो डरना नहीं है। तो लिख रहा हूं यहाँ पे देखो सेक एक्स थोड़ा बड़ा चले जाएगा, sec x y plus a x into tan x y plus a x, ये हो गया। ए देखो two x n minus one और ये x की जगह पे जो फ़ंक्शन आया था बैड फ़ंक्शन था, इसलिए फिर से उसका फर्दर डेरिवेटिव लिया। Then minus, अब देखो यहाँ पे ये थ्री बाय टू बाई कांस्टेंट है, और अगर आप देखोगे, सॉरी इसके आगे मुझे और करना था, एक सेकंड एक सेकंड, एक गड़बड़ हुआ है। हाँ देखो मैंने क्या किया, ये देखो ए मैंने लिखा, इसमें मैंने अप्लाई किया, कौन सा फॉर्मूला अप्लाई किया फिर से बता दे रहा हूँ, n x n minus one, तो ये n minus one two minus one क्या वन, फिर ये अंदर वाला पार्ट x नहीं था, मैंने उसका फिर से डेरिवेटिव लिया, यहाँ पे क्या आया सेक, यहाँ पे क्या आया sec x into tan x. अब sec x into tan x आना चाहिए था, तो यहाँ पे भी बस क्या आना चाहिए था, x आना चाहिए था। फिर से इसका फिर से डेरिवेटिव एक बार लेंगे, क्योंकि यहाँ पे x नहीं आया ना, यहाँ पे y plus ए एक्स आया, तो y का डेरिवेटिव क्या होगा विथ रिस्पेक्ट टू x है तो जीरो होगा, और a x है, x का वन आएगा, तो मतलब यहाँ पे एक और a क्या होगा मल्टीप्लाई होगा, तो ये याद रखना। Then minus three by two, अब देखो ये वाले टर्म का यहाँ पे x रेस टू एन का हम फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, ये वन बाय टू ऐसे ही आएगा, वन बाय टू ऐसे ही आएगा, जो अंदर वाला पार्ट है y माइनस ए एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा देखो n x n minus one, one by two minus one, और इन टू इन टू क्या आएगा बताओ मुझे, फिर से ये, ये यहाँ पे x आना चाहिए था, पर यहाँ पे बैड फंक्शन आया तो y का डेरिवेटिव जीरो और माइनस ए एक्स का तो क्या आएगा माइनस ए। ये सब देखो बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, पर अगर एक आध मिसिंग कर दोगे ना तो पूरा रॉन्ग हो जाएगा, और पर अच्छे से सॉल्व करोगे, देखो अभी जैसे मैंने यहाँ पे ए नहीं लिखा तो मुझे तुरंत क्लिक हुआ कि यार मैं ये वाले पार्ट का, ये तो यहाँ पे एक्स नहीं आया है तो बैड फंक्शन नहीं है, तो फिर मुझे आगे बैड फंक्शन है तो मुझे आगे सॉल्व करना, तो अच्छे से सॉल्व करोगे तो चीजें समझेगी। Del z upon del x square equal to, अब देखो यहाँ पे ये पूरा का पूरा यहाँ पे आ रहा है, आपको चेक करना है कि प्लस माइनस कहाँ पे आ रहा है, उसके पहले वाला पार्ट पूरा सिंप्लीफाई करने का। देखो a into a, a square और आगे टू है तो मैं क्या लिख रहा हूँ टू ए स्क्वायर, और साथ में देखो ये सेक और सेक सेम है तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ sec square y plus a x, और यहाँ पे देखो ये भी हो गया ये भी हो गया, अब ये बचा तो यहाँ पे क्या बचा tan y plus a x. अब यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो ए वाला टर्म है वो यहाँ पे आगे आ जाएगा, पहले मैं थ्री लिख देता हूँ, टू टू जा कितना हो जाएगा फोर, और साथ में ए वाला जो मेरा टर्म है, ए वाला टर्म मेरा साथ में आ जाएगा, यहाँ पे ए आ जाएगा, और ए वाला टर्म आने के बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा y minus two y minus a x raise to minus one by two. ये माइनस वन बाय टू कैसे आया? मैंने थ्री बाय टू वाला बताया था, वैसे ही उसको मैंने सॉल्व किया। तो चेक करता हूँ मैं कुछ मिसिंग तो नहीं कर दिया। A into a, a square two आगे आ गया, ये सेक्स स्क्वायर और ये टेन सही है, minus minus plus three by two same है, ए हमने लिखा y minus a x raise to minus one by two. अब इससे ज़्यादा ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा क्योंकि ये क्या हमें क्या बोला था, डबल डेरिवेटिव क्या करना है, सॉल्व करना है, तो इसका हमने कर दिया। इसे हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट लेंगे। हम अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे हमारे क्वेश्चन को, क्योंकि अब हमें क्या चाहिए दोस्तों, हमें फिर से क्या चाहिए, विथ रिस्पेक्ट टू वाई दो बार सॉल्व करना है। तो हमारा जो क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन मैं ऊपर से बार बार देख के लिखने से अच्छा मेरे बुक से देख के लिख लूंगा तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा, नहीं तो फिर जिंदगी ऐसी ही खराब हो जाती है, बार बार फिर ऊपर नीचे स्क्रीन करो। इससे अच्छा बुक में देखता हूँ कहाँ है क्वेश्चन। बुक में क्वेश्चन मिल गया। जो मेरा क्वेश्चन है z equal to tan y plus a x plus y minus a x raise to three by two. Check कर लेते हैं एक बार। Z equal to tan y plus a x y minus a x raise to three by two. और हमें क्या करना है, विथ रिस्पेक्ट टू वाई अब इसे दो बार सॉल्व करना है। विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो कर ही लिया, अब विथ रिस्पेक्ट टू वाई देखते हैं। अब यहाँ पे तो देखो मैं लिख रहा हूं partially differentiate with respect to y. अब ये क्या हो जाएगा, del z by del y. अगर जो मेरा लेक्चर नंबर फर्स्ट से पूरे लेक्चर्स देख रहे होंगे वो प्लीज अपने कमेंट में, मतलब कमेंट में अपना नाम लिखे कि सर मैं आपका हर एक लेक्चर्स लाइन वाइज देख रहा हूँ और आज पार्शियल का आपका लेवल कौन सा है मुझे बता देना। अब देखो टेन एक्स का अगर आप डेरिवेटिव लेने जाओगे तो वही है सेक्स स्क्वायर एक्स, फिर से वही है, यहाँ पे बैड फंक्शन आया तो हम विथ रिस्पेक्ट टू वाई है तो वाई वाले टर्म का बस डेरिवेटिव निकालेंगे तो वाई वाले टर्म का डेरिवेटिव वन आएगा और ए एक्स का डेरिवेटिव जीरो आ जाएगा, कांस्टेंट है। यहाँ पे अगर मैं निकालूंगा तो इसमें वाई है तो मतलब एक्स रेस टू एन वाला formula n x n minus one, three minus three by two minus one क्या होगा, वन बाय टू। डायरेक्ट लिख रहा हूँ, कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए, करके दिखा दूं क्या, three by two minus three minus two by two one by two.
और ये क्या है, बैड फंक्शन है, तो इसका फिर से अगर मैं विथ रिस्पेक्ट टू y लूं तो y का डेरिवेटिव क्या आएगा, वन, और ये जीरो रहेगा। तो finally del z by del y which is equal to sec square y plus a x plus three by two y minus a x raise to one by two, ये हो गया। अगेन डिफ्रेंशिएट करना है क्योंकि वहां स्क्वायर था, तो यहाँ पे लिखना अगेन डिफ्रेंशिएट, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, लिख देना भाई वो line, again differentiate, partially differentiate with respect to x, with respect to y, क्योंकि y चल रहा है। अब मैं इसका फिर से अगर डेरिवेटिव निकालूंगा तो याद है थोड़ी देर पहले ही बताया, एक्स रेस टू एन वाला फॉर्मूला अप्लाई करो, ये टू आगे आ जाएगा, ये पूरा का पूरा ब्रैकेट में चले जाएगा, sec y plus a x, और यहाँ पे टू माइनस वन वन, ये बैड फंक्शन है, फिर से इसका डेरिवेटिव, तो इसका फिर से डेरिवेटिव क्या आएगा, sec x, sec x into tan x, और फिर से यहाँ पे जो टर्म आया है वहां पे y आना चाहिए, तो y प्लस ए एक्स का डेरिवेटिव में हम y का डेरिवेटिव क्या लेंगे, वन लेंगे, ए एक्स तो जीरो हो जाएगा। Then ये वाला पूरा सॉल्व हो गया अपना। अब इसको सॉल्व करते हैं, देखो ये थ्री बाय टू है, थ्री बाय टू और ये y three by two already हमने इसका डेरिवेटिव निकाल दिया, तो अब और आगे तो कुछ निकालने की जरूरत नहीं है, तो ये ऐसे का ऐसे ही कॉपी हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे ये हमने फर्स्ट डेरिवेटिव निकाला, सेकंड डेरिवेटिव तो अपने को निकालना ही होगा ना बाबू, सेकंड डेरिवेटिव निकालना होगा कि नहीं निकालना होगा? आ जाओ आ जाओ, ये हमारे छोटे बाबू आए इसलिए मेरा ध्यान भी उधर चल गया और मैं यहाँ पे बोला कि हो गया अपना, नहीं सेकंड डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा ना। तो ये देखो थ्री बाई टू ऐसे ही रहेगा, और ये वाले पॉइंट पे एक्स रेस टू एन पे फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो क्या आएगा, ये क्या आ जाएगा n x y minus a x और एन माइनस वन, तो मतलब क्या आएगा यहाँ पे minus one by two. Check कर लेना, one by two minus one मतलब माइनस वन बाई टू। और अगर मैं इसका फर्दर डेरिवेटिव लूंगा तो y का डेरिवेटिव क्या आता है वन और ए एक्स का डेरिवेटिव क्या आएगा जीरो। अब देखो यहाँ पे del square z upon del y square which is equal to, फिर से देखो साइन यहाँ पे देखो कहाँ प्लस दिख रहा है, प्लस कहाँ दिख रहा है यहाँ, मतलब इसके पहले वाले पार्ट को पूरा एक साथ लेकर आना है, जो भी मल्टीप्लाई है उसके पहले वाले पार्ट में कर लेना, तो ये दोनों का स्क्वायर हो जाएगा, तो ये क्या होगा two sec square y plus a x into tan y plus a x.
plus three by four, क्या plus three by four y minus a x raise to minus one by two. अब देखो ये जो मेरा टर्म आया इसमें हमें किसको मल्टीप्लाई करना है, देख लो देख लो देख लो देख लो, झूठ नहीं बोल रहा, देख लो, देखो ये हमने निकाला, उसमें ए स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर दो, ए स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर दो, फिर एल एच एस का आंसर आर एच एस को इक्वल हो जाएगा। देखना किसको मल्टीप्लाई करना है आपको, ए स्क्वायर को। किससे मल्टीप्लाई करना है, ए स्क्वायर से। ए स्क्वायर से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे del z by del y square equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर से देखो मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो यहाँ पे ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई हुआ तो यहाँ पे क्या आएगा two a square sec square y plus a x, यहाँ पे tan y plus a x और प्लस थ्री बाय फोर, और यहाँ पे अगर हम ए स्क्वायर से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो y minus a x raise to one by two. तो हमने यहाँ पे ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया। अब चेक करते हैं कि हमारा L H S R H S को इक्वल है कि नहीं। अगर इक्वल नहीं होगा तो कहीं पे हमने कुछ गड़बड़ किया होगा, तो हमें वो करेक्शन करना होगा। तो फाइनली यहाँ पे तो हमारा ए स्क्वायर आ रहा है, अगर ध्यान से देखोगे तो देखो यहाँ पे हमारा ए स्क्वायर आ रहा है, बट यहाँ पे हमारा ए आ रहा है। हो सकता है कि हमने यहाँ पे कुछ ए स्क्वायर में कुछ गड़बड़ किया होगा, क्योंकि यहाँ पे अपना तो ए स्क्वायर आना चाहिए था। देखते हैं कहाँ पे हमने गड़बड़ किया है। देखो यहाँ पे लिखते टाइम या तो मिसिंग कर दिया होगा कुछ। देखो ये थ्री बाय टू है, y माइनस ए एक्स है, raise to one by two into a है। हमने यहाँ पे माइनस लिया, देन थ्री बाय टू ऐसे ही लिखा, देन इस पे हमने अप्लाई किया माइनस ए। देखो ये ए हम शायद यहाँ पे भूल गए, ये ए वाला पार्ट हम यहाँ पे भूल गए, तो यहाँ पे एक और ए था, हमने बस इसका ए लिखा और ये वाला ए लिखा ही नहीं। तो फाइनली यहाँ पे क्या हो गया, ए स्क्वायर हो गया। देखो ये ए और ए, ए स्क्वायर। तो ऐसे अगर कहीं पे क्वेश्चंस में अगर तुम कुछ भूल रहे हो ना तो लास्ट में तुम्हें याद आ जाएगा। लास्ट में अगर तुम सॉल्व करोगे ना तो लास्ट में तुम्हें पता चल जाएगा कि हाँ मेरा ये मिसिंग था। तो देखो मैंने वहाँ पे करेक्शन किया और करेक्शन करने के बाद अब देखो अगर तुम देखोगे ये इक्वेशन, इक्वेशन नंबर फर्स्ट देखो पूरा का पूरा दिखाई दे रहा है, और इक्वेशन नंबर ये देखो सेकंड, ये क्या है तुम्हारा equation number second. Equation number first and second दोनों इक्वेशन सेम है, और इससे ये पता चला कि हमारा एल एच एस किसको इक्वल है, आर एच एस को। और अपने को, अपने को यही प्रूफ करना था। अपने को क्या प्रूफ करना था, अपने को L H S equal to क्या प्रूफ करना था, L H S equal to R H S ही अपने को प्रूफ करना था। तो ये सब चीजों का थोड़ा सा ध्यान देना है। याद रखना वहां पे मैंने ए वाला टर्म लिख के मल्टीप्लाई नहीं किया, पर अपने को पता है कि लास्ट तक अगर कहीं पे अगर हमने कुछ गड़बड़ किया तो लास्ट में अपने को पता चल जाएगा। तो लास्ट में अपने को क्लिक हो गया है कि हमने कहाँ पे ए नहीं लिया था। वीडियो को देखने के लिए दिल से थैंक्स। उम्मीद करता हूँ कि पूरा का पूरा वीडियो तुम्हें समझा होगा, और जितना हो सके अपने दोस्तों तक इसे शेयर करो और फटाफट पढ़ते रहो। और नेक्स्ट जो भी अगर मैं बीच में क्वेश्चंस पूछता हूँ उसके आंसर दो और नेक्स्ट टॉपिक आपको कौन सा चाहिए वो भी कमेंट करो और मुझे उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे। जय हिंद दोस्तों।